प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे D Ko ड kab padhte hai, D Ko ड kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में डी प्रारंभ में हो या अंत में हो, यदि किसी शब्द में डी प्रारंभ में हो या अंत में हो तो वहाँ पर डी का उच्चारण ड किया जाएगा। उदाहरण के लिए के सामने है डी ए टी, तो यहाँ पर D Ko ड पढ़ा जाएगा और इसका संपूर्ण उच्चारण होता है डेट। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी D Ko ड पढ़ा जाएगा। स्वर सर्वप्रथम हम बी ए को बे पढ़ेंगे और D Ko ड पढ़ा जाएगा, तब इसका उच्चारण होगा बेड। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में डी प्रारंभ में हो अथवा अंत में हो तो वहाँ पर D Ko ड पढ़ा जाता है। या डी प्रारंभ में होगा या डी अंत में हो सकता है, तो वहाँ पर D Ko ड पढ़ा जाएगा। जैसे कि डी ओ जी, यहाँ पर D Ko ड पढ़ा जा रहा है तो इसका संपूर्ण उच्चारण हुआ डॉग। ठीक उसी प्रकार डेट और बेड हमने आपको समझा दिया था। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.